Good evening to all of you. जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं स्टूडेंट्स की जो CMP degree College की जो कट ऑफें हैं बीए के लिए वो लगातार जारी हो रही हैं और काफ़ी कट ऑफ नीचे गिर रही है। तो स्टूडेंट्स इस video me हम लोग बात करेंगे कल की कट ऑफ के बारे में, यानी कि कल की कट ऑफ जो है वो किन स्टूडेंट्स के लिए है, कितने मार्क्स के लिए है। आई मेरा मतलब कि यहाँ पर जो वेडने Wednesday के लिए जो कट ऑफ है, यानी कि 5th जनवरी के लिए, कल के लिए या कह सकते हैं हम लोग, ये जो कट ऑफ है वो कितने मार्क्स के लिए, किन स्टूडेंट्स के लिए है, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे स्टूडेंट्स। अगर आप लोग चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलें स्टूडेंट्स। ये 4 से 5 मिनट का video रहता है, आपके लिए इन्फॉर्मेटिव होता है। सो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए चैनल और सपोर्ट कीजिए। आपके थोड़े सपोर्ट में किसी का, अ, सहारा मिल सकता है। तो चलिए स्टूडेंट्स बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं हम लोग video. देख सकते हैं आप लोग यहाँ पर स्टूडेंट्स की जो CMP degree College Allahabad है, इसकी जो नोटिस है जारी की गई है। और यहाँ पर देख सकते हैं स्टूडेंट्स जो CMP degree College प्राचार्य की एक विज्ञप्ति के अनुसार दिनांक 5 जनवरी 2022 को निम्नानुसार प्रवेश होंगे। जो 5 जनवरी 2022 के लिए यानी कि कल के लिए जो कट ऑफ है वो सीएमपी की बीए के लिए क्या है, और इसी में स्टूडेंट्स हम लोग बात करेंगे बीसीए के लिए स्टूडेंट्स के लिए भी कट ऑफ जारी की गई है, तो उसके बारे में भी बात करेंगे। तो स्टूडेंट्स जो बीए के लिए कट ऑफ आई है कल के लिए यानी कि 5 जनवरी के लिए, वो बीए के लिए देख सकते हैं स्टूडेंट्स जो अनारक्षित श्रेणी से हैं यानी कि you are unreserved category के अंतर्गत सभी वर्गों के, यहाँ पर स्टूडेंट्स आल कैटेगरी के स्टूडेंट्स को बुलाया गया है। आल कैटेगरी स्टूडेंट्स, जो आल कैटेगरी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बुलाया गया है 150.20 या फिर उससे अधिक अंक जो स्टूडेंट्स पाए हैं किसी भी कैटेगरी से वो रिलेटेड है तो वो यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। स्टूडेंट्स सभी को मैं एक थोड़ा सा यहाँ पर डाउट क्लियर करना चाहता हूँ। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं कमेंट करके पूछते हैं सर मेरा, अ, कुछ बच्चों ने तो कमेंट किया सर 164 है हमारा सीएमपी में मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा, ओबीसी कैटेगरी से है कोई जनरल कैटेगरी से है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर आप लोग video को ज़रा ध्यान से देखिए और समझने की कोशिश किया कीजिए कि अब आप इसी video में बात कर लेता हूँ कि जो कट ऑफ है वो यहाँ पर अनारक्षित यानी कि अनरिजर्व श्रेणी के लिए है, इसमें कोई रिजर्व श्रेणी नहीं। I mean कि ये किसी जनरल कैटेगरी के लिए या फिर ओबीसी के लिए रिजर्व नहीं है, ये सभी कैटेगरी के, इसमें लिखा भी गया है साफ साफ के अंतर्गत सभी वर्गों के। यहाँ पर इसका मतलब ये है कि अगर आपके मार्क्स 150.20 से ऊपर हैं या फिर इतने हैं या इससे ज़्यादा हैं, चाहे आप ओबीसी से हों या आप जनरल से हों जनरल कैटेगरी से हों या फिर आप एस सी एस टी से हो, अगर आपके इतने मार्क्स हैं तो आप एडमिशन ले सकते हैं। समझ में आए स्टूडेंट्स? तो अब ये नहीं करना कि आप जिसका है कि ओबीसी से हैं, एक सौ चौंसठ मार्क्स है, होगा कि नहीं होगा। इसमें आप लोग क्लियर कर लीजिए अपना कि ये जो है ये सभी स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर बुलाया गया है स्टूडेंट्स, ये सभी के लिए है, ऑल कैटेगरी के लिए स्टूडेंट्स को है। आप देख सकते हैं अंतर्गत सभी वर्गों के लिए है ये, ठीक है स्टूडेंट। तो ये थोड़ा सा आप लोग समझने की कोशिश किया करिए। और वैसे मैं आप सभी लोगों को कमेंट्स के सारे आंसर देने की कोशिश करता हूँ। बाय the way अगर बहुत ज़्यादा कमेंट्स हो जाते हैं तो रिप्लाई देना मुश्किल हो जाता है। सो video के ज़रिए मैं आपको सारे जितने भी आपके डाउट्स हैं आप कमेंट कर सकते हैं, वो डाउट्स मैं video के ज़रिए क्लियर कर दिया करूँगा। सो स्टूडेंट्स आगे हम लोग देख लेते हैं। तो ये बीए के सभी श्रेणी के लिए है, ऑल कैटेगरी के लिए स्टूडेंट्स के लिए one fifty point two zero या फिर एबव मार्क्स उससे हों। वहीं पर अनुसूचित जनजाति एसटी के सभी प्रवेशार्थी को यहाँ पर बुलाया गया स्टूडेंट्स। जो एसटी कैटेगरी से रिलेटेड है उस कैटेगरी के सभी स्टूडेंट्स को यहाँ पर काउंसलिंग के लिए बुलाया गया है कल की कट ऑफ में, 5th जनवरी यानी Wednesday की कट ऑफ के लिए है। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज हो जाता है स्टूडेंट्स, क्योंकि कट ऑफ काफ़ी लो जा रही है। तो सभी स्टूडेंट्स के पास, सभी अपने फ्रेंड के पास इसे शेयर कीजिए ताकि सभी लोग देख सकें स्टूडेंट्स। और चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही लीजिए। और आप लोग जो है कंजूसी बहुत करते हैं, लाइक नहीं करते हैं, तो प्लीज़ चैनल को लाइक ज़रूर कीजिए। अगर आपके लिए इतनी इन्फॉर्मेटिव video होती है तो आपको लाइक करना ही करना है। हम लोग आगे देख लेते हैं स्टूडेंट्स, जो बी सी ए स्टूडेंट जो बी सी ए स्टूडेंट्स हैं, उन बी सी ए में एडमिशन लेने, लेना चाहते हैं, उनके लिए जो ये कट ऑफ आई है वो है अनुसूचित जनजाति एस टी की जो परिवर्तित सीटों के प्रति अनुसूचित जाति के सभी प्रवेशार्थी महाविद्यालय के कंप्यूटर अनुभाग से संपर्क करें। मैंने स्टूडेंट्स पहले ही बताया कि जो एसटी कैटेगरी की जो सीटें रिजर्व होती हैं, अगर इसमें ये स्टूडेंट्स एडमिशन नहीं लेते हैं तो इन्हें कन्वर्ट कर दिया जाता है एससी कैटेगरी में, यानी कि जो एससी के स्टूडेंट्स हैं वो इसमें एडमिशन ले सकते हैं। तो ये इन्हें कन्वर्टेड हो चुकी हैं, तो जो एससी कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं बीसीए की, की कट ऑफ में। और स्टूडेंट्स यहाँ पर जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं यहाँ पर मेंशन किया गया है। वैसे मैं सभी video में डॉक्यूमेंट्स के बारे में बता देता हूँ, आप लोग यहाँ देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपके यहाँ लगते हैं। मेनली मैं आपको बता देता हूँ, सबसे पहले आपके पास टीसी होनी चाहिए, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, इसकी मूल प्रति ओरिजिनल टीसी, और वहीं पर हाई स्कूल और स्टूडेंट्स जो ट्वेल्थ की मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट की ओरिजिनल कॉपी और इसकी एक फ़ोटो कॉपी साथ में होनी चाहिए। वहीं पर हम लोग अगर बात करें तो आपका जो अंक प्रमाण पत्र मिला था, यानी कि जो आपका रिज़ल्ट आया है अंक प्रमाण पत्र की, उसकी एक फ़ोटो कॉपी, ठीक है, मूल प्रति और छाया प्रति भी, आधार कार्ड की एक फ़ोटो कॉपी आपकी यहाँ पर लगेगी और ओरिजिनल आधार कार्ड भी आपके पास होना चाहिए और आपकी पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो, आपकी फ़ोटो कलर्ड होनी चाहिए और जो भी आपकी शुल्क है, जो भी आपकी फ़ीस है, वो यहाँ पर ली जाएगी। तो स्टूडेंट्स ये जो video था कल की कट ऑफ के लिए है, तो please like and share the video.